नमस्कार मनेगुरू की इस खास पेशक्ष में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ स्वाथी रायना बाजार की चाल के हिसाब से क्या आप अपने निवेश की चाल को सेट करते हैं तो ये गलती करना आप के लिए भारी पड़ सकता है क्योंकि बाजार तो उतार चड़ाब दिखाएगा ही लेकिन उसके दम पर आप अपने निवेश को रोक नहीं सकते हैं और ये अपने पिछले साल अपने निवेश के साथ देखा भी होगा तो आपको करना क्या है सेब एसे अलोकेशन में थोड़ा बदलाव करना है अब ये कितना आसान है आपको कैसे करना है ये हम समझेंगे निवेश की स्ट्राटेजी बताने के लिए हमारे साथ जो खास मैमान है उनका परिचे करा देते हैं हमारे साथ आज है क्षितिज महाजन को फाउंडर कंपीट सर्कल कंसल्टन क्षितिज बहुत स्वागत है आपका शो में जैने वास्वाति क्या खास आज हम शो में चर्चा करने बाले हैं जरा पहले उस पर एक नजर डाल लेते हैं आज हम शो में जानेंगे आसेट अलोकेशन से कैसे करें रिस्क को मैनेज मौजुदा बाजार में आसेट अलोकेशन का तरीका क्या है साथ ये भी समझेंगे मिट कैप इंडेक्स में निवेश से अभी क्या मिलने का फाइदा श्रीति सबसे पहले आप से यही जानना चाहते हैं कि हमने पिछले साल भी देखा था कि किस तरीके से बाजार ने जब अपने अलग-अलग चाल दिखाई तो निवेशकों के मन में डर आया उढ़ोने कहिजोंने अपने निवेश को रोक दिया।किन अपने जारी रख़ा जिन्होंने जारी रख़ा उनको फाइदा हुआ जिन्होंने लोका आप ऊच्छटा है Oracle का अगरश्छ एसेट ऐलोकेशन ठीक से कर लिया होता तो शायद इसकी नौबत ही ना थी तो एसेट ऐलोकेशन का की इंपोर्टन्स इस्पेशली बाजार की उतार चड़हाव में किती सादा बढ़ जाती है So Swati, सबसे पहले समझना पड़ेगा कि एसेट ऐलोकेशन है क्या Asset Advocations मतलब सरफ सिंपल दे में यही है कि आप एक एसेट में डालके आप मुल्टिपल एसेट में प्रापैस अप्रापैस अप्रापैस में क्या होता अगर एक एसेट थीक नहीं कर रहा होता आप मालनीचे, लास्ट यर हमें देखा जब कोवेट बेख शुरू हो आप में मार्च में एकुटी मार्केट हमारी अपनी इनिफ्ती 37-38 परशन तरेक्ट हुई तो गोल्ड के प्राइस ग्लोबली और इंडिया में भी स्पाइक हुए और 57-58 थाउजन आपका पर्टोरा गोल्ड हो गया तो इसलिए it's always good to diversify on asset allocation parameter और काफी clients अपना जब गोल्ड प्लान करते हैं या फिर जब अपने पैसे की investment की बात करते हैं तो वो asset allocation करते हैं कि मेरा कितना पैसा equity में जाएगा कितना रिलेस्ट में जाएगा कितना गोल्ड में जाएगा और कितना fixed income में जाएगा तो यह asset allocation काफी comfort देता हूं क्योंकि हो सकता है कि वो सारा पैसा risky asset में डालना चाहते हूं कुछ पैसा वो long term bank fixed deposits आ जाता है या फिर arbitrage funds आ जाते हैं तो उस चीज़ को देखते हुए आप एक bucket बनाते हो अपनी और different asset में पैसा डालते हो यह asset allocation आपको comfort देता है जब मार्केट बहुत रोलेटाइल होती है या मार्केट बहुत अच्छा कर रही होती है यहां पर एक चीज़ का ध्यान रखना यहां पर कि आपको अच्छी बात है कि आपने निवेश की शुरुवात की लेकिन उसको सही ढंग से कैसे आपको मैंनेज करना है यह asset allocation काम करता है मतलब बाजार को तार चड़हाव में आपको अपने रिस्को बालन्स करना है asset allocation के जरिए asset allocation का जो बेस है का जो आधार है क्षितिच वो आप से समझना चाहें कि वो कैसे बनता है किन parameters पर asset allocation को हमें रखना चाहिए सबसे पहले आपको asset allocation decide करना है तो आपको यह decide करना है कि आपका risk appetite के अनुसार ही आप देख पाएंगे कि आप कितना equity लेना चाहते हैं कितना balance category में चाहते हैं कितना fix income करना चाहते हैं दूसरा जो important part यह है कि आपको किस bracket की wealth creation के लिए आप अपना investment कर रहे हैं but on an average हमारी country में inflation पिष्टे तींचार सर अगर निकाल दीजे तो पिष्टे 35 यह उससे पहले का inflation average 8% रहा है तो आप wealth rate नहीं करने हैं in fact आपका 6-7% का target wealth creation का भी wealth depletion का है so तीसरा important यह है कि आप जब asset allocation decide करते हैं तब उस समय markets की क्या situation है इन तीसरा को देखते हुए risk parameter आपका अपना target return from the asset classes and third is capital markets की उससे में क्या situation है इन तीसरा को देखते हुए आपको और चौथा यह obviously point है कि आपको capital की कब ज़रू होता है क्योंकि अगर हापको short term period ले capital की ज़रू होता है obviously output में दी जा सकता इन चार सीथे को देखते हुए अपना का asset allocation का division करते हैं कि वो किस किस asset classes में जाएगा बिल्कुल तो आपका risk appetite, आपके उम्र, आपका लक्ष, आपकी निवेश, अवधी, market की चाल उस वक्त कैसी है इन तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए आप अपने portfolio को basically rebalance करते हैं उसको asset allocation कहते हैं किस asset में आपको अपना निवेश कितना रखना है अब इसको manage कैसे करना है यह समझना जरूरी है अब जैसे अभी फिलहाल अभी ताजा market level पर कोई पूछे कि मुझे क्या अपना निवेश जारी रखना चाहिए क्या मुझे रडीम कर लेना चाहिए तो आपका जवाब ऐसे निवेशकों के लिए क्या होगा जिनके मन में बाजार के अस्थरता के साथ अस्थरता रहती है इसमें हमें दो-तीन एक्जांपल लेने पड़ेंगे स्वाधी मानलीचे किसी ने अपना अस्थरता किशन फिफ्टी फिफ्टी परसंट डेसाइड किया है आपको पैसे की इमिडेटल नहीं है और आपका रिस्क अपटाइड स्ट्रॉंग है तो आपको इंटक्त रहना चाहिए या फिर आपको 10-15 परसंट पैसा मूब करके एक्टी ऐलोकेशन से बैलेंस इड्वांटेज फंट या बैलेंस फंट में आजाना चाहिए दूसरी तरह की क्लाइंट्स हैं जो अपना एसेड होगे हैं प्रिकुल स्टिक करना चाहते हैं और वो ज्यादा वॉलिटली के साथ नहीं रह सकते हैं या उनका एपटेंट नहीं है उस केस में आपको जितना भी एक्सेस है अगर आपने 50 परसंट डिसाइड किये तो आप और इस समें 75-80 परसंट है तो आप इस समें 80 को 60 पे ले आएं 50 में मत लाइए तो मेरी 20 को डिव कर देंगे तीसे तरह के क्लाइंट है जो कह रहे हैं कि नहीं उन्हें डर लग रहा है या पर वह भीत है कि कलको अगर मार्केट पूर जागी तो क्या होगा और उनको पैसी जरूद एक साल के अंदर है उनको पैसी के लिए यह बहुत इंपॉर्टन है कि आप इस एलोकेशन समझना कि आपको एक साल के अंदर अगर लिकूर्टी की जुरूद है चाश पलोगी नहीं कि एक साल के ऐसे लेवल पर होसकता है वहां से कारेक्टेट तो जो पैसा आपको 6 मीने से एक साल के दर जूरूवी है उस पैसे को सेक्यूर करके डेट फंड में आ जाईए नॉस प कर सकते हैं और किसी ने अगर डिसाइड नहीं किया हुआ है तो आप दो परामिटर्स को जहां रखिए आपको कैशलो की जुरूरत कब है सेकेंड अगर आपकी यह प्लानिंग लॉंग तब की है तो आप बने रहे हैं नए पैसे को डिप्लॉय करने क्या करना है उसमें हम बात कर सकते हैं अगर वो एक फंड आपके लिए कर ले तो उससे बहतरिक निवेशक के लिए क्या हो सकते हैं क्या हम इसको सही मान सकते हैं कि बैलन्स अड्वांटेज फंड बाजार के उतार चड़ाव में काफी ज्यादा कारगर सावित होता है एक निवेशक के लिए कैसे काम करता है यह बिल्कुल सही का स्वाती और मैं बिल्कुल आपकी बात से सहमत हूँ अबिसली सारा अलोकेशन अबानेस फंड में मत करें बिकॉस की एक लिमिक है कैसे काम करता मैं सिंपल संशेव में सबको बताना चाहूंगा बैलस अर्वांडेज फंड एक बैलन्स फंड कैटिगरी का फंड है जहांपे आपका एकूटी आलोकेशन 30-20 प्रशन के बीच में डिवेट करता है जातर फंड का जिसमें आप मिनिम्मम 30% अकूटी में जा सकते हैं और मैक्सिम्मम 80% अकूटी में जा सकते हैं ना प्रशय 25% इसमें आपिट्राश फंड में इंवेस्ट होता है जिसका टेक्सेशन एकुटी का ही है तो इसमें एकुटी टेक्सेशन मिलता है दूसरा Market की चाल के हिसाब से different different तरह के funds है कुछ funds price to earning पे उस funds price to book value पे कुछ funds dividend deal पे कुछ funds आपके trend ratio पे कुछ funds तीनों की ratio में depending और उनकी क्या ratio बनती है उसे साब से वह equity का allocation बढ़ाते हैं घटाती जाते हैं मान लिए जो last year की अगर बात करें March 2020 की बात करते हैं उस situation में जब market almost 35-40% corrected थी तो जब market ने recover करना शुरू करा तो balance advantage funds में obviously equity allocation अपने 20 करते हैं और जब market का valuation इस समय stressed है जहां पे market cap to GDP आपका 106 के आसपरस हो गये आशी डेट में वहां पे जातर balance fund आपके 40% equity में है इस सब्सक्राइब आपका cost of capital for running का business is also less काफी businesses ने अपने जितने भी debt cost थी वह भी कम करी है तो उन्हों उच काफी parameters ने आते हैं but yes balance advantage fund आपको window देते हैं जहां पे आपको rebalancing करने के ज़रूरत नहीं है अपने end पे different different parameters पे हर fund अपने आपको rebalance करता है so यह आपका एक तरह से asset allocation का काम करता है तो इसमें जाद तरह सब दोई assets है जहां पे आपका equity और fixed income है okay in fact balance advantage funds जो अभी फिलहाल है market में वो भी हम दर्शकों को दिखा रहे है in fact मैं क्षिते चाहते हूं कि आप भी थोड़ा सा इनके बारे में अगर बताएं जैसे Edelweiss का balance advantage fund है I.C.S.A.P.Ru का भी balance advantage fund है Kota, HDFC, ABSL, Motilal Oswal का dynamic fund है यह कुछ ऐसे fund है जो की definitely balance category के तो है ही लेकिन सबसे ज्यादा जो सवाल है वो नए निवेशक पूछते हमसे कि उनको सबसे ज्यादा बाजार के उतार चड़ाव से डर होता है तो एक नए निवेशक के लिए balance advantage fund बिलकुल एक safe bet है इस market में तो सवाती बिलकुल safe bet है क्योंकि आज़ी rate में अगर कोई नए निवेशक पैसा डालना चाहता है और वो मानलीजे सौर पर इंवेस्ट करता है तो आठ रपया हफते के हिसाब से अल्ले चाफ मिने में STP कर जे और अगर वो थोड़ा और चाहता है जहां वो चाहता है कि हां थोड़ा time लेकर इस करना चाहता है उससे अच्छा करने का है कि सबसे बड़ा रिस्क इंवेस्ट करने का निस मारकेट से बहर बैटने का जब sih Whatsidet करने कि काफी लोग दस таким निफ्में से olabilir करने कि मारकेट दुबार 8000 को मारकेट है सोलबारन आगरा जाल सोलहार जा ऐत चीफ्ल कार मनेंट हैं इस क्रेण बैलेंस इभांटेज फण्ड काटिकरी के दो या थी फंड जो कॉंसरविटेम इंवेस्टर रे जो चुन सकता है जब एड़लवाइस का बैलस इभांटेज फंड है और सबना यह है कि यह फंड किस पर काम करते हैं अडलवाइस का फंड जो है वो ट्रेंड रिशो पर काम करत करते हैं just to decide on equity allocation उसके आज के अलोकेशन के 64% है आपका ICSE का जो कि फ्लैक्शिफ फंड बालस अड्वांटेज फंड का वो प्राइस पर काम करते हैं प्राइस ऑफ शेयर को बैल्यू आट कंपनी पर शेयर उस पर काम करता है तो उसके डिपेंट करते हैं कि मार्किट की वैल क्योंकि मार्किट काफी काफी बड़ी हुई है तो उस सिटुवेशन में आज उनका परामेटर बता रहा है कि आप 38-39% एलोकेशन करें पिर आपका मोती लाल का बैलन्स अड्वांटेज फंड है जहां पर आपका मुवी इंडेक्स यूज होता है यह भी अपने बहुत इं डिपेंडिंग और मार्केट मुव्मेंट आपका एकूटी और डेट का परसेंटेज इंक्रीज होता रहता है कुछ जगा महिने में दोमार होता है कुछ जगा जैसी रेशो चेंज होती है वैसे होता है तो यह बहुत इंट्रस्टिंग प्रोड़क्शन और लॉंग टर्ब इसाब से अगर आप 9-10% का रिटर्ण बरकेट देख रहे हैं तो आप इस कैटेगरी और फंट को आप क्लाइंट्स ले सकते हैं अपने हैं अपने हैं आपको टेक्स का ड्वांटेज भी है इसमें लॉंग अपने परसेंट तो बेसिकली एक तरीका एक फंड के जरिये तरी मैनिश्चित बाजार में आपको अगर रिस्क मैनिश करना आ जाए तो वेल्थ क्रियेशन तो आपका आपका आटोमाटिकली हो जाएगा एक छोड़ी से ब्रेक लिए आप रुकेंगे ब्रेक के बाद जरा हम बात करेंगे मिड क्या आप इंडेक्स में अभी निवेश करने क्या सही समय है और क्यूं किया जाए इस पर भी चर्चा जारी रहेगी छोटे सी ब्रेक के बाद देखते रहिए मनिश कर पाएंगे बस सिंपल आपको करना क्या है अपने रिस्क को मैनिश करना आना चाहिए तरीके हम समझ रहे हैं शितिर महाजन हमारे साथ हैं उनसे हम बा पाचीद कर रहे हैं शितिर जरा यह बताईए हमने बालेंस एडवांटिश फंग की बात की जो की एक तरीका है कैटेगरी है जिससे कि आप अपने रिस्क को मैनिश कर सकते हैं क्योंकि जो यह कैटेगरी है वो डिजाइन ही ऐसे की गई है कि वो बाजार के उताचर हमें रि की सब्सक्राइब पारे जुशन कर सकता है ओ दिए सिप के वारा में बहुत हर्चा की है और थाइंस तो यू सवाती एं दोने अफ्यों को जो से थूब रहे है जिए चैपा आपके साथ कवरेज किये ना स्ट्प्स्प्स्पर आपके बात कर दो इसके सथि ए जहां पर आप तरीका है, डिपेंड करता है कि आज market rating बड़ी हुई है तो डिपेंड करता है कि एक वालशन स्ट्रेश्यर की आप टीम मेनी की जागा चार मेनी की STP करते हैं उसका benefit यह रहता है कि आप अगर equity allocation, pure equity allocation लेना चाहते है और आपका risk appetite है, आप young है, आपके पास time horizon है आपके पास, so right way to invest in that case is कि आप सीधा equity मैं participate करें, but at this level, lump sum investment, I will say that नहीं, that's not a right way to do it, सही तरीका वही है कि आप weekly STP करें, मालने चे कोई भी fund ले, आप उसमे 100 rupees deploy करना चाहते हैं, और आप weekly basis आप 7-8 rupees करके 10-12 weeks के अंदर उसको deploy करें, आप उसी mutual fund का मालने चे आप कोटक focus में करना चाहते हैं, तो आपने कोटक liquid fund में अपने पैसे रख दी है, और वहां से के STP ट्रिगर कर दी, जो आप online भी कर सकते हैं, और आपने उसमें weekly option ले लिया, और आपने decide कर लिया कि आपको 12 weeks में करना है STP, तो automatically उतना पैसे divide होके आपका monthly weekly basis पे एक given date को switch होता रहेगा, let's say, अगर आपने Monday लिया तो हर Monday को वो switch होता रहेगा, So that's how STP help करता है, आपको अपने, अपने Lumsum investment को थोड़ा stagger करने में जो अपने आपने एक shift है investment का, rather than peak of the market, and again I'm saying this is, कि यह peak है तो इसके आगे peak नहीं होगा, मैं यह नहीं कह रहा हूँ, कहने का मतलब है, इस समें market बहुत, बहुत values, बहुत stressed है, और उस situation में जुरूबी है कि थोड़ा सा सतत्ता परती जाए, और stagger way में investment करें तो यह जो STP है, वो कैसे fund से करने की आप सलह देंगे एक नए investment के लिए? So, although large cap, मैं हमेशा कहता हूँ, इन्या investor जो आ रहा है, उसे large cap mutual fund से करना चाहिए, बहुत इंटरस्टिंगली, मैं और मेरे जो बाटन है, हमनों कुछ study कर रहे था, उसमें से चीज निकल के आई कि, mid cap इस समय discount पर है large cap से valuation को, और Swati, मैं मित दूर करना चाहता हूँ, लोगों का जो एक धारना है, mid cap stocks तो लेगे, mid cap जो है, वो छोटी companies है, mid cap stocks की जो अपनी valuation जो सेवी ने define की है, वो 13-14,000 crore से लेके 30,000 crore तक है, तो mid cap पर से mid cap वो छोटी companies नहीं है, 2 billion dollars उपर की valuation की companies है, यह भी अपने हमें बड़ी companies है, पर हां उनका नाव category जो है mid cap है, और 65% ही mid cap में होता है, बाकी सारे 30-35 allocation और large cap या फिर कुसी और asset class में होता है, तो आप large cap ले सकते हैं, तो अपने कोई start करना चाहता है, एक के दो अच्छे mid cap funds ले सकते हैं और साथ में एक के दो flexi cap funds ले सकते हैं, तो चार से पांच funds लेके आप अपनी allocation स्टार्ट कर सकते हैं, तो आज की rate में अगर मिर से मुझते हैं, तो mid cap इस समय डिसकाउंट पे है आपका large cap or small cap से, close to bond large cap से तो 24-25% discount पे हैं, Okay, mid cap के क्यूंकि आप बात करें अच्छितेच कुछ funds है, in no particular order, हमने बस ये सिले के funds purpose दिखाने के लिए, कि पिछले 1-3-5 साल का return, जो historic return रहा है, वो mid cap space में इन funds का कैसर है, जरा आप भी इनको preview कीजिए, चितिच और बताइए, कि mid cap space पिछले 1 साल में, 1 साल के return हमने यहां पर वैसे दिखाई नहीं, आप इसमें add कर सकते हैं, और 3-5 साल में, क्योंकि mid cap में, कोई 1 साल के लिए तो निवेश नहीं करेगा, तो तरीका, अगर एक लंबा निवेश करना है, तो mid cap में निवेश करने का एक लंबा अवधी का नजरिया कितना होना चाहिए, और रिटर्न के लिहास हम क्या समझें? स्वाथी, मैं एक साल के लिटर्न को इग्नोर करना चाहूंगा, विकर्ज मार्केश है बेली गूट, तो एक साल में ऐसा लगेगा जैसे, मैं चाहूंगा जितने भी दर्शे के शो को देख रहे हैं, वो एक साल गला रिटर्न देखके मार्केट में आए, क्योंकि 12-17 के बाद से जब सेवी का नहा रिगूलेशन आया था, जहां कैटेगराज़ेशन किया गया था कि हाओ इंवेस्मेंट है तो काफी स्मॉलर मिटकेप में सेलिंग आया थी, पर यहां पर यह जुरूर बोलूगाब है कि अगर आप 3-5 साल के रिटर्न देखेंगे, तीन साल में अगर 5 साल के रिखेंगे रिटर्न, ऑन अबरेज, 7-8 परशन का मोर्निंग रिटर्न आया है, जाहे जो फंड्स आप बता रहे हैं, बीन पी का लें या एक्सेज मिट्कैब लें या HDFC मिट्कैब लें, सभी फंड्स का रिटर्न ओवरा परिटर्ट आफ टाइम जो है वो उस रेंज में आया है, जहां आप रिटर्न एक्पेकेशन की में से बात कह रहे हैं, तो मैं बून बंग रहे हैं, हमारी नॉमिनल जीडीप जो है, जो एक्सपेक्टेड है ले चापन सामें, वो 12-13% एक्सपेक्टेड है, जहां पर हम देख रहे हैं कि छे सार परशंट के आसपस मान लीजे हमारा आपका GDP रहेगा आपका रिल जीडीप और चापन परशंट इंसलेशन रहेगा, जो लार्जकेड का रिटर्न इन लाइन विड आपका नॉमिनल जीडीप एक्सपेटेशन होना चाहिए, और लार्जकेड फंट इन लास्ट इन वरी वल पर मैं मानों यहां से बहुंग फुर्दर आपका नॉमिनल एक्सपेटेशन बालस्ट मेंटेश फंट से 9 से 10 परशंट होना चाहिए, बालस्ट से 10 से 11 अचाहिए, लार्जकेड फंट से 11 से 12 अचाहिए, फिर उसके बाद केडिगरी आती है, आपकी मल्टिकेड फंट की, मल्टिकेड फंट में आप इसी ऐलोगेशन में 30 तू 14 परसंट ले सकते हैं, फिर केडिगरी आती है भी लार्ज अचाहिए, जहां आप देख सकते हैं कि आप अन अवरेज अपना 40 तो 15 परसंट रिटर्न एक्सपेड कर सकते हैं, फिर आपके मिटकेड फंट आते हैं, जहां आप 16 परसंट प्लस एक्सपेड कर सकते हैं, क्योंकि end of the day जो हमारे पोटफोलियो के रिटर्न होता है स्वाथी, वो जित्री भी उसकी underline companies है, उसकी अर्णी का निचोड़ी होता है, तो जित्री भी mid-cap companies हैं इंडिया में, आज वो सक्षन है कि यहां से 23 शॉपिस मे करना चाहिए, कि यहां से आ सकता है, वो आपका बोनस बट उतना realistically हो सकता है, depending on की माकरी कंडिशन्स क्या रहती है, मुझे ऐसा लगता है, तो उसको बॉलनार फिगर नहीं लेना चाहिए, बढ़ यह पॉसिबल है. इंडेक्स में निवेश और साथ ही, most importantly, asset allocation को कैसे आपको बनाए रखना है, बाजार की कैसी भी स्थिती में. बहुत शुक्रिया क्षितेच, आज आप हमारे साथ मरी गुरू के इस special episode में शामिल हुए, तो आज के लिए शो में बस इतना ही, एक break के लिए रुकेंगे, खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहेए, जी बिसमेंस. झाल भी स्थिती में विए झाल जारी रहेए, जी बखना है, जी बस्ते रहेए, जी दूर इतना है, तो आप हमारे से एक चुकेंगे, जी भी स्थिती में.